आज बात करेंगे मालदीव की, क्योंकि मालदीव और भारत के रिलेशन इस समय सामान्य नहीं है। कभी मालदीव में इंडिया आउट मूवमेंट चलाया जाता है तो कभी मालदीव के नए राष्ट्रपति द्वारा भारत की सेना को मालदीव से निकालने की बात कही जाती है। आखिर ऐसा क्या कारण है जो कल तक प्रो इंडिया की आइडियोलॉजी रखने वाला मालदीव एंटी इंडिया की राह पर चल पड़ा है? जानेंगे आज के वीडियो में, बने रहें। मालदीव हिंद महासागर में स्थित एक छोटा सा द्वीप है जिसकी पॉपुलेशन लगभग 5.2 लाख है। इसके हिंद महासागर में होने के कारण यह भारत और चीन दोनों के लिए ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि चीन और भारत दोनों का ही ज़्यादातर व्यापार हिंद महासागर पर निर्भर है। वहीं चीन चाहता है कि मालदीव को पाकिस्तान और श्रीलंका की तरह अपनी डेब्ट ट्रैप में फंसाकर भारत की पकड़ को हिंद महासागर में कम करना। इस बात का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि एक रिपोर्ट के अनुसार चाइना मालदीव को लगभग $2 बिलियन से ज़्यादा का कर्ज दे चुका है। चीन ने जिस तरह पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट, श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट को लिया, उसी तरह मालदीव में भी 2016 में एक पोर्ट को 50 साल की लीज पर ले चुका है और इस पोर्ट को उस समय के मौजूदा राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामिनी द्वारा सिर्फ 40 मिलियन डॉलर में 50 साल की लीज पर चाइना को दे दिया गया। लगभग हर देश की तरह मालदीव में भी दो पार्टियों का वर्चस्व देखने को मिलता है। नंबर 1 मालदीव डेमोक्रेटिक पार्टी, दूसरी है प्रोग्रेसिव पार्टी। सन 2013 के मालदीव इलेक्शन में प्रोग्रेसिव पार्टी के उम्मीदवार अब्दुल्ला यामिनी सत्ता में आए, जिन्हें हमेशा से ही एंटी इंडिया और प्रो चाइना कहा जाता था और उन्होंने ऐसा किया भी। अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने चाइना का खुलकर सपोर्ट भी किया। इस कारण 2013 से 18 के बीच भारत और मालदीव के संबंध ज़्यादा कुछ खास नहीं रहे। लेकिन 2018 के आम चुनाव में मालदीव डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार इब्राहिम सोलिह मालदीव के राष्ट्रपति बनते हैं और उनके राष्ट्रपति बनने के बाद से ही भारत और मालदीव के संबंध में काफ़ी सुधार देखने को मिलता है। राष्ट्रपति बनने के तत्काल बाद इंडिया फर्स्ट की नीति को शुरू करके रिश्तों को बेहतर बनाने पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। इसके साथ ही मालदीव में चीन समर्थित प्रोग्रेसिव पार्टी द्वारा 2019 में एक मूवमेंट चलाया गया जिसका नाम था इंडिया आउट, और यह मूवमेंट 2019 से 2023 के चुनाव तक चलाया गया। और 2023 के आम चुनाव जो अभी हाल ही में संपन्न हुए हैं उसमें प्रोग्रेसिव पार्टी एक बार फिर से लौट कर आती है सत्ता में और मोहम्मद मुइज़ू राष्ट्रपति बनते हैं। चुनाव जीतने के तत्काल बाद राष्ट्रपति मुइज़ू ने भारत की सेना को हटाने की बात कही है। इस सब पर भारत सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। आगे इस पर भारत सरकार का क्या एक्शन होगा ये आगे किसी वीडियो में देखेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो please like, share and subscribe. Thank you.